हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मेरे इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे cyber crime से जुड़े कुछ नए बिंदुओं के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आप सभी जानते होंगे कि भारत सरकार ने 1 जुलाई 2024 से नए कानून की व्यवस्था की है, जो हमारा सीआरपीसी, आईपीसी थी या इंडियन एविडेंस एक्ट था, उसका नाम बदल दिया गया है और अब जो है bns, bnss और भारतीय साक्ष्य अधिनियम का नाम उनका दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, ये वीडियो आप सभी के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण होने वाला है अगर आप सोशल मीडिया में हो तो, क्योंकि इसमें cyber crime जो cyber crime से जुड़े हुए कुछ जो मुद्दे हैं उन्हीं मुद्दों के बारे में हम आज इसमें बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, bns में क्या प्रावधान किया गया है, bns मतलब भारतीय न्याय संहिता में cyber crime से संबंधित नई चीजें के बारे में क्या बताया है गया है, वही हम आज के इस वीडियो में जाने। सबसे पहली बात है, सोशल मीडिया में महिलाओं की तांक झांक करना अब आप के लिए बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। जी हाँ, इसमें bns के तहत सख्त सजा का प्रावधान किया गया है। जी हाँ, व्यक्तिगत जीवन में अगर आप किसी औरत की तांक झांक करते हैं तो उस स्थिति में भारत सरकार ने bns के तहत प्रावधान जोड़े हैं जिनके तहत आपको सख्त से सख्त सजा होगी। जी हाँ, एक चीज इसमें और ऐड कर रहा हूं, यह केवल महिलाओं के लिए ही नहीं बल्कि किसी की व्यक्तिगत जीवन में तांक झांक करना अब अपराध माना गया है। उल्लंघन करने वालों को सजा का प्रावधान किया गया है। सोशल मीडिया में अगर आप किसी महिला के व्यक्तिगत जीवन में तांक झांक करते हैं तो उस स्थिति में सोशल मीडिया में इसे जो cyber crime के तहत इसे उस औरत का पीछा करना माना गया है, जिसके तहत जो है सजा का प्रावधान अब किया गया है। bns के प्रावधान नंबर एक है धारा सत्तर, महिलाओं के व्यक्तिगत गतिविधियों को देखने और उन्हें कैमरे में या वीडियो में कैद करने पर एक से तीन साल तक की सजा हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप किसी औरत के व्यक्तिगत जीवन में तांक झांक करते हैं तो धारा तीन सॉरी धारा सत्तर के अनुसार जो है एक से लेकर तीन वर्ष तक की सजा का प्रावधान इसमें किया गया है। अगर आप उनके व्यक्तिगत जीवन को आ, कैमरे में रिकॉर्ड करते हैं या फिर फुटेज वगैरह या फोटो वगैरह लेता है तो उस स्थिति में आपको जो है सजा का प्रावधान किया गया है। cyber crime में नया जो धारा जोड़ी गई है bns के तहत धारा सत्तर और उसके धारा अठहत्तर ए कहती है, अगर आप इंटरनेट, ईमेल या किसी अन्य इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से महिलाएं के जीवन में तांक झांक करते हैं, महिलाओं के जीवन में तांक झांक करते हैं तो उसे जो है महिलाओं का पीछा करना माना जाएगा और पहली बार अपराध करने पर तीन साल तक की सजा का प्रावधान bns में किया गया है। धारा दो सौ चौरानवे टू नाइनटी फोर किताबों या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के माध्यम से अश्लील सामग्री की बिक्री पर दो से पांच साल की सजा और पांच से दस हजार रुपए तक का जुर्माने का भी प्रावधान किया गया है bns में। और धारा दो सौ निन्यानवे के तहत क्या लिखा हुआ, इलेक्ट्रॉनिक या किसी अन्य माध्यम से जानबूझकर या दुर्भावनापूर्वक धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने पर तीन साल तक की सजा का प्रावधान है और साथ में जुर्माना भी लगाया जा सकता है 299 के तहत। ठीक है, अब धारा 308 के तहत सबसे बड़ी बात यहाँ पे लिखी हुई है। धारा 308 है bns की, जो धारा 308 कहती है डिजिटल अरेस्ट या किसी तरह से संदेश भेजकर धमकी देना यानी कि एक्सटॉर्शन, धमकी देने पर दो से दस साल तक की सजा का प्रावधान किया गया है। तो अब एक चीज जो नया इसमें प्रावधान जोड़ा गया है सोशल मीडिया में, जिस प्रकार के fake account बनाए जाते थे, किसी दूसरे के नाम से अकाउंट बनाया जाता है और फ्रॉड किया जाता था, उस स्थिति में पहले इस प्रकार का कोई सख्त कानून नहीं था। bns के तहत जो नए प्रावधान किए गए हैं उनमें फेक आईडी बनाकर किसी व्यक्ति का नाम यूज करना या लोगों के साथ फ्रॉड करना उस नाम से, उससे जिससे उस जो एक्चुअल व्यक्ति है जिसके नाम से खोला गया है वो डिफेम होता है, तो उस स्थिति में जो है cyber crime के तहत जो है bns के तहत इसे cyber crime माना गया है और किसी प्रकार का fake account अब जो आपके लिए खतरे की घंटी हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लड़के या लड़की किसी ने fake account किसी के नाम पे बनाया है, किसी के साथ आप मजे करने के लिए इस प्रकार का अकाउंट बनाते हैं तो भी आपके लिए खतरा है। अगर आप धोखाधड़ी या लूटपाट, ऑनलाइन लूटपाट जिसे कहते हैं साइबर ठगी करते हैं, तो उस स्थिति में, या किसी को डिफेम करने का प्रयास करते हैं तो उस स्थिति में आपको जो है सतर्क रहने की जरूरत है, क्योंकि आपको सजा हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, आज का वीडियो इतना ही। नए वीडियो में मिलते हैं नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।